हाय अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं केक, chocolate केक। चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने अंडा ऑलरेडी फेंट के रखा हुआ था। अभी हम इसमें Coco powder, maida और baking soda वो सब छान के रखे थे। अच्छे से धीरे धीरे ऐड करके उसको चम्मच की मदद से पूरा अच्छे से पतला मिस्टर्ड बनाना है। और अब थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करेंगे अगर आपको ठीक लग रहा है तो। देखिए हमारा बैटर बन के रेडी हो गया है। अब इसको हम चार इंच के मोल्ड में डालेंगे। पहले बटर लगाएँगे, अच्छे से चारों तरफ कोटिंग कर लेंगे। कोटिंग करने के बाद इस पर थोड़ा सा maida डालेंगे।
बटर पे
बटर भी यूज़ कर सकते हैं, बटर पेपर भी डाल सकते हैं, जैसे आपको ठीक लगे। हम लोग थोड़ा आलसी है इसलिए maida वगैरह डाल के ऐसे डीमोल्ड कर देते। चलिए हम बैटर इस पर डालेंगे। ये देखिए इस पर बैटर डालने के बाद अच्छे से टैप टैप करना है। टैप करने के बाद हम चलिए गैस पे इसको रखते हैं। अभी हमको बताते हैं गैस स्लो रखना है, सिर्फ तवा रखना है और कुछ भी नहीं रखना है। अब कंटेनर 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 ऐसी रख दिया, उसको ढक देना है। अब चलिए हम आ, chocolate हमने काट के रखा था उस पर मेल्टेड बटर डाल देंगे। ये देखिए हमारा पिघल गया है chocolate. अच्छी तरीके से अच्छे से उसको मिला लेना है, मिक्स कर लेना है। और फ्रिज में नहीं रखना है, रूम टेम्परेचर में ही रखना है, वरना फिर वो जम जाता है, फिर बार बार वो करना पड़ता है। देखिए हमारा केक बन के रेडी हो गया है। अब इसको हम कट करेंगे अच्छे से। ऊपर नीचे इसलिए कट करना है ताकि अच्छे से मॉइस्ट हो जाए। जो भी हम शुगर पेपर, शुगर सिरप वगैरह डालेंगे ना तो अच्छे से केक में एब्जॉर्ब हो जाए, पूरा घुल जाए, ताकि पूरा स्पॉन्ज लगने लगे अच्छे से। ये देखिए हम दो लेयर में कट करे हैं, दो से तीन लेयर जैसे आपको ठीक लगे वो हिसाब से कीजिए। थोड़ा हम लोग को पतला चाहिए तो पतला, अगर आपको मोटा चाहिए तो दो ही लेयर में कीजिए। ये देखिए हमने अच्छे से कट कर लिया है नाइफ़ की मदद से तीन लेयर में। चलिए अब हम बनाना अब इसको स्टार्ट करते हैं। पहले हम chocolate रख देंगे बेस पे। अब हम इस पर शुगर सिरप से इसको अच्छे से घोल मिक्स कर, वो करेंगे जहाँ पूरा घोल घुल जाए अच्छी तरीके से। अब हम chocolate डालेंगे, ganache डालेंगे, इसको अच्छे से स्पैचुला की मदद से चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे। चाहे तो आप इस पर chocolate भी डाल सकते हैं, हमने तो कुछ डाला नहीं, हमको प्लेन ऐसी अच्छा लग रहा था इसलिए। ये देखिए अब वापस से दूसरी लेयर डालने के बाद हम शुगर सिरप से अच्छे से वो करेंगे, पूरा शुगर सिरप चारों तरफ फैल जाए। अब उसके बाद वापस से chocolate की लेयर डालेंगे। chocolate की लेयर अच्छे से लगाने के बाद स्पैचुला की मदद से फिर से अच्छे से चलाना है। अब थर्ड लेयर लेंगे। आपको थर्ड टू थर्ड फोर्थ जितना भी लेयर लेना है वो हिसाब से आप ले सकते हैं। ये देखिए थर्ड लेयर हमने लगा दिया है। साइड कहीं कहीं से बैठ रहा है कहीं से नहीं, वो हिसाब से अच्छे से करना है। ये देखिए हमने पूरा टचअप दे दिया। थोड़ा नाइफ गर्म करने के बाद फिर अच्छे से चारों तरफ से अच्छे से पूरा शेप देना है। ये देखिए शाइनिंग जैसे आ जाती है इसमें। ये देखिए हाँ चारों तरफ साइड साइड में ये देखिए अभी अच्छे से नाइफ़ को गरम करके अच्छे से शेप देना है। और हम गरम करेंगे तो कैसा नाइफ़ को तो अच्छे से पूरा शेप आएगा, पूरा शाइनी शाइनी दिखता है। और मैंने आपको बताना भूल गई थी, आप फ्रिज में रख देंगे ना तो थोड़ा सेट हो जाएगा। उसके बाद फ्रिज से निकालने के बाद आपको नाइफ़ गरम करके पूरे अच्छे से शेप देने का है। जितना ऐसे जैसे आपको शेप देना होगा वो हिसाब से दे दीजिए। बाकी अगर आप पुराने मेरे भी और भी वीडियोज़ है प्लीज़ देखिएगा केक के, जैसा आपको ठीक लगे। कार केक भी है, पर्स केक भी है और बहुत सारे मोटू पतलू वाला भी है, आप लोग देखिएगा। फुटबॉल वाला भी केक है। हम्म, चलिए देखिए हमने फाइनल टचअप दे दिया है अच्छे से। अब चारों तरफ से पहले कोट कर लीजिए, कहीं कहीं का थोड़ा थोड़ा फिनिशिंग नहीं आ रही थी, वो हिसाब से मैंने बार बार नाइफ़ गरम कर करके गरम कर करके तो उसके बाद से अच्छे से शेप दिया है। अब शेप दे दिया है, साइड साइड का भी थोड़ा थोड़ा बाकी था। अब ये जो बोर्ड पे पूरा चॉकलेट लगा है ना, उसको अच्छे से पहले क्लीन कर देंगे, साफ़ कर देंगे तो थोड़ा अच्छा दिखेगा, खूबसूरत दिखेगा। चलिए अब शेप हो गया हमारा, देखिए हम अब इसको क्लीन करेंगे पूरे अच्छे से। मैंने ना चॉकलेट चॉकलेट मोल्ड में ना ऐसा फूल वाला मोल्ड, फ्लावर्स वाला जो भी आपको पसंद है वो मैंने मोल्ड मोल्ड में डाल के ऑलरेडी फ्रिज में रखा था। ये देखिए कितना खूबसूरत दिख रहा है। चाहे तो आप गोल्डन कलर से ब्रश से जैसे भी आप करना चाहे वो हिसाब से आप कर सकते हैं, या तो कोई और कलर भी लगाना चाहे तो पिंक कलर, वो सब कुछ दिखेगा नहीं, गोल्डन ज़्यादा उठ के दिखेगा। और ये चॉकलेट अपन खा भी सकते हैं, एडिबल है ये चॉकलेट। हाँ ये देखिए हमने रोज़ रख दिया है। रोज़ रख देंगे तो केक की लुक ही अलग हो जाती है। देखिए अब हम रखेंगे चॉकलेट इसके ऊपर ही, जैसे आपको डिज़ाइन समझ में आए वो हिसाब से रख दीजिए। ये देखिए हो गया है। और ये मैंने लगाया, ये तो आपको इजीली कहीं भी मिल जाएगा केक की शॉप पे। इसको एडिबल वो बोलते हैं, लीफ, नाम ही याद नहीं आ रहा, मैं आपको बताती हूँ डिस्क्रिप्शन में। ये देखिए आप गोल्डन कर सकते हैं फूल को, फ्लावर्स को जैसे डेकोरेट करना चाहे तो। ये सब ये आर्टिफिशियल है फ्लावर्स, बाकी तो जो उस पर गोल्डन लगा रहे थे वो खा सकते हैं। शुगर सिरप। अब ये देखिए हमने साइड साइड से हमने सिल्वर कलर का शिमर डाल दिया है। अब बहुत सारे कलर के मिलते हैं, गोल्डन हो, वाइट हो, बहुत सारे कलर के मिलते हैं जो आपको ठीक लगे। वैसे तो मैंने सिल्वर डाला है। देखिए फाइनल लुक कितना अच्छा दिख रहा है, खूबसूरत दिख रहा है। चलिए अब हम इसको काट कर आपको बताते हैं। ये देखिए हम कट कर रहे हैं। चलिए आप भी आ जाइए कट करने खाने के लिए। बहुत यम्मी बना था, अच्छा था, एकदम अच्छे से बना था, मुंह में डालते साथ घुल गया था, बहुत अच्छा था, बहुत टेस्टी था, सबको घर में बहुत पसंद है। अगर आप नए हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.